हेलो फ्रेंड्स, एग्ज़ाम अचीवमेंट पर मैं करुणा आज आप सभी के लिए लेकर आई हूँ सिंधु घाटी की कला पर अपनी सीरीज़ दो। सीरीज़ एक में हमने सिंधु घाटी के कुछ केंद्र और कुछ मूर्ति शिल्पों के बारे में पढ़ा, जिसमें सबसे इम्पोर्टेंट थी मोहनजोदड़ो से प्राप्त कांस्य नर्तकी की मूर्ति। इसके बाद आज हम जानेंगे तांबे की एक भेड़ व एक मेंढा की मूर्ति जो मोहनजोदड़ो से मिली है। इसके अलावा मृण मूर्तियाँ, पकाई हुई मिट्टी की मूर्तियाँ सिंधु सभ्यता के अनेकों स्थानों से मिली हैं। ये हाथ से बनाई गई मूर्तियाँ हैं। इन मूर्तियों को विद्वानों ने मातृ देवी की मूर्तियाँ नाम दिया है। ये मूर्तियाँ अधिकतर नग्न अवस्था में चित्रित हैं। चहुंदड़ों से दो कांस्य की गाड़ियाँ भी हमें मिली हैं। सैंधव सभ्यता से कोई भी मंदिर के साक्ष्य हमें नहीं प्राप्त हुए हैं। मुद्रा, जिसको मोहर यहाँ पे बोला जाता है, जैसे आज के टाइम पे मुद्रा रुपया है इंडिया में, उसी तरह से सैंधव सभ्यता में मोहर को ही मुद्रा बोला जाता था और मोहर सैंधव सभ्यता में शैलखड़ी पत्थर से बनाई जाती थी। और वही कला का सर्वश्रेष्ठ उदाहरण हमें मिलता है संपूर्ण सैंधव सभ्यता में। लगभग 2000 मोहरें सैंधव सभ्यता से प्राप्त हुई हैं, जिसमें से 12 मोहरें लोथल से 1200 मोहरें लोथल से प्राप्त हुई हैं। लोथल गुजरात में एक सैंधव स्थल है, जिसके बारे में कल सीरीज़ वन में हमने बात करी थी। अधिकतर मोहरें वर्गाकार हैं, जिनका साइज़ ढाई बाय ढाई इंच है। इन मोहरों को सील भी कहते हैं। ये मोहरें सैलखड़ी, पक्की मिट्टी पत्थर आदि से बनाई गई होती थीं और इनकी मोटाई एक इंच होती थी। मोहनजोदड़ो से प्राप्त पशुपति मुद्रा मिली है। इस मुद्रा का आकार वर्गाकार है। इसके बीचों बीच एक योगी पालथी मारे बैठा है, जिसको आदि शिव कहा गया है। ये एक मुद्रा की डिटेलिंग है। इसके दाहिनी ओर हाथी तथा बाघ और बाईं ओर गेंडा और भैंसा उत्कीर्ण है और नीचे की तरफ सामने और नीचे की तरफ हिरन बना हुआ है। कुछ मोहरें ऐसी भी हैं जिस पर वृषभ बैल अंकित है और ये यहाँ की बहुत ज़्यादा फेमस मुद्रा है, जिसको हम यूनिकॉर्न बुल या एक श्रृंगी सांड वाली मुद्रा भी बोल देते हैं। कुछ मोहरें ऐसी हैं जो संख्या में सबसे ज़्यादा हैं और उन पर एक सिंगिया पशु अंकित है, जिसे अंग्रेजी में यूनिकॉर्न कहते हैं। इसके बाद बैल, वृषभ, कुकुदनुमा, जिसकी खाल लटकी रहती है, वो जो गर्दन पे खाल लटकी होती है वो वाला बैल।
वर्गाकार मुद्राओं के अतिरिक्त बेलनाकार मोहरें भी प्राप्त हुई हैं, लेकिन इनकी संख्या बहुत कम है। रोपड़ से प्राप्त मुद्रा में हिरन बना हुआ है। सिंधु सभ्यता से कई प्रकार की मोहरें प्राप्त हुई हैं, जिसमें चौकोर और बेलनाकार मोहरें अधिक हैं। इसके अतिरिक्त ढोलनाकार व आयताकार मोहरें भी हमें सिंधु सभ्यता से प्राप्त हुई हैं। तांबे की मुद्राएं भी हमको प्राप्त हुई हैं, जिनका साइज सवा एक या डेढ़ बाय सवा डेढ़ या सॉरी सवा एक बाय डेढ़ या फिर डेढ़ बाय डेढ़ इंच है। कुछ तांबे की चौकोर मुद्राएं भी हैं जो सवा दो बाय सवा दो सेंटीमीटर की हैं। इन ताम मुद्राओं पर पशु आकृति बनी हुई है और साथ ही साथ लेख भी लिखा हुआ है। सर जॉन मार्शल व वासुदेव शरण अग्रवाल इन मुद्राओं को ताबीज कहते हैं। ये एक इम्पोर्टेंट लाइन है। इस बीच अगर पूछा जाता है कि किसे ताबीज कहा जाता है तो मुद्राओं को, और किसने यह नाम दिया तो सर जॉन मार्शल और वासुदेव शरण अग्रवाल। नेक्स्ट है, मोहरों पर एक श्रृंगीय पशु के अतिरिक्त मानव, बकरी, मेंढा व चीता भी बना हुआ है। अतिरिक्त मोहरें शैलखड़ी पत्थर से बनी हैं, कुछ मोहरें पकाई मिट्टी से बनी हैं। सिंधु सभ्यता को लाल मृदभांड सभ्यता भी कहा जाता है। सिंधु सभ्यता में कहीं भी स्वतंत्र चित्रांकन नहीं मिलता है। चित्रकारी के जो भी अवशेष मिलते हैं वे केवल बर्तनों से ही मिलते हैं। इन अलंकरणों को भांडालेख भी कहा जाता है। इन बर्तनों पर टेढ़ी मेढ़ी व लहरदार रेखाओं आदि का प्रयोग से चित्रण किया गया है। बर्तनों पर ज्यामिति अलंकरण, त्रिभुज, चतुर्भुज, षटभुज, पशुओं का अंकन जैसे कि बकरी, हिरन, मोर, मर्गी, मुर्गा, मछली, सूर्य, ये सब बनाए गए हैं। वनस्पतियों में नीम, केला, खजूर, पीपल, मछली पकड़ने वाला जाल, फूल पत्ती और मानव आकृतियाँ बहुत कम अंकित की गई हैं। एक चित्र जो मुद्रा पर बनाया हुआ है, मछुआरा अपने कंधों पर दो जालों की बहंगी को लेकर जा रहा है। मतलब मछुआरा जो जाल पकड़ने का, मछली पकड़ने का जाल रखता है, उसका चित्रांकन हुआ है। इसके अलावा यहाँ पर सपाट बर्तन जो लाल रंग से रंगे हुए हैं अधिक मात्रा में प्राप्त हुए हैं। बर्तनों की अगर हम बात कर रहे हैं तो, और तीन तरह के बर्तन यहाँ पर मिले हैं, एक सपाट लाल और एक लाल पृष्ठभूमि पे काले रंग से अंकन और एक काले रंग की पृष्ठभूमि पर लाल रंग से अंकन। और अगर पूछा जाए सर्वाधिक कैसे हैं तो सपाट लाल बर्तन बहुत अधिक मात्रा में मिले हैं। बर्तन दोनों प्रकार से बनाए गए हैं, हाथ से भी और चाक से भी। कुछ बर्तन बड़े आकार के मिले हैं।
और उन बर्तनों पर पशु आकृति भी चित्रित है। इन बर्तनों को हैवानी कहा जाता था। सिंधु सभ्यता में एक विशेष प्रकार की मिट्टी का प्रयोग कुम्हार करते थे और उस मिट्टी को काचरी मिट्टी कहते थे और उस मिट्टी से बने बर्तनों पर पॉलिश की जाती थी, जो कि उन बर्तनों को उच्च कोटि का बना देती थी। बर्तनों पर रेखांकन मोटी रेखाओं का प्रयोग हुआ है। पॉलिश का कार्य पहले मिट्टी को पकाया जाता था, उसके बाद मिट्टी यानी उस मिट्टी से बने बर्तन को पकाया जाता था, फिर उसके बाद पॉलिश की जाती थी और उसके बाद चित्रांकन किया जाता था। जो बड़े बर्तन होते थे उनमें किसी भी प्रकार का पैंदा या तली नहीं होती थी। बर्तनों के बाद अभी हम पढ़ते हैं खिलौने, आभूषण, माणिक या मोती, जो हमें सैंधव सभ्यता से प्राप्त हुए हैं। यहाँ से प्राप्त मणके सोने, चांदी, हाथी दांत, सींग, शीशा आदि से बने हैं। इसमें सुराख करके धागे से पिरोकर गले में पहना जाता था। आभूषणों का प्रयोग स्त्री पुरुष दोनों करते थे। चहुंदड़ों में शिल्प कार्य बड़े पैमाने पर होता था, इसलिए चहुंदड़ों को शिल्पियों की बस्ती भी कहते हैं। हड़प्पा से आभूषण मेसोपोटामिया, सिंध आदि सभ्यताओं से मिले हैं। सर जॉन मार्शल का कथन है कि यहाँ पर साधारण नागरिक सुविधाओं और विलास का जिस मात्रा में प्रयोग करता था, उसकी तुलना समकालीन जगत के अन्य क्षेत्रों से भी बढ़कर थी। यानी कि जो व्यापारी, जो यहाँ का वर्ग था वो अधिकतर व्यापारी वर्ग था और उनके पास मुद्रा यानी कि धन की कोई कमी नहीं थी। ये विकसित सभ्यता थी और यहाँ पर निवास करने वाले नागरिक भी विकसित थे। सबसे पहले वास्तुकला का दर्शन हड़प्पा सभ्यता से ही हमें देखने मिलता है। हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, चहुंदड़ो और लोथल ये संपूर्ण सैंधव घाटी सभ्यता के चार प्रमुख नगर थे। हड़प्पा का राजमार्ग 33 फीट चौड़ा था। सड़क के निर्माण में ईंटों का प्रयोग होता था। प्रत्येक सड़क के बीच एक नाली होती थी जो पक्की ईंटों से बनाकर बनाई जाती थी और उसके ऊपर छपाई यानी कि प्लस्तर भी किया जाता था। नालियाँ भी बनाई जाती थी और नालियों को ऊपर से छापा भी जाता था यानी कि ढका भी जाता था। इस सभ्यता का नागरिक जितना ध्यान अपने स्वास्थ्य का रखता था उतना ही ध्यान सफाई का भी रखता था। मकानों का मुख्य द्वार मुख्य मार्गों की तरफ नहीं होता था बल्कि पीछे की गली में होता था, जिससे कि धूल मिट्टी घर के अंदर ना आए। मोहनजोदड़ो में 20 स्तंभों पर एक विशाल भवन प्राप्त हुआ है। ये एक विशाल भवन प्राप्त हुआ है जो 20 स्तंभ उस भवन में बनाए हुए हैं।
पर्सी ब्राउन ने इस विशाल भवन को मार्केट हॉल कहा है, जबकि वासुदेव शरण अग्रवाल ने इसको सभा भवन कहा है। वो ऐसा मानते हैं कि इस सभा भवन का प्रयोग धार्मिक व राजनीतिक कार्यों के लिए होता था। मोहनजोदड़ो से एक विशाल स्नानागार भी प्राप्त हुआ है, जिसे सार्वजनिक स्नानागार भी कहते हैं। इसके बीच में एक जलाशय है, जिसकी लंबाई उनतालीस फीट और चौड़ाई तेईस फीट और गहराई आठ फीट है, यानी thirty nine by twenty three by nine. ये एक जलाशय की नाप है। ये पक्की मिट्टी से बना हुआ है और पक्की ईंटों से बना हुआ है और इस पर तीन तरफ सीढ़ियाँ बनी हुई हैं। हड़प्पा व मोहनजोदड़ो दोनों में अन्नागार भवन मिले हैं। अन्नागार यहाँ से प्राप्त सबसे बड़ी इमारतों में माने गए हैं। इसमें अनाज को सुरक्षित रखा जाता था। विशाल स्नानागार को देखकर मार्शल ने कहा कि तत्कालीन विश्व का एक आश्चर्यजनक निर्माण है। तत्कालीन नगरों में मोहनजोदड़ो। अगर हम बात करते हैं कि सबसे बड़ा एरिया किसका था, तो वो मोहनजोदड़ो एक नगर था यहाँ पे, उसका था। और इस मोहनजोदड़ो की नक्काशी या जो नक्शा था उसको देखकर ला कार्बुजियर ने इसको इसकी तुलना पर चंडीगढ़ तैयार किया, यानी कि चंडीगढ़ का नक्शा मोहनजोदड़ो के नक्शे से मेल खाता है। मकान पक्की ईंटों से बने होते थे। नींव में अंदर की तरफ कच्ची व बाहर की तरफ पक्की ईंट लगाई जाती थी। पक्की ईंटों का साइज़ दस बाय पाँच बाय ढाई इंच होता था और कच्ची ईंटों का साइज़ चौदह बाई सात बाय साढ़े तीन इंच होता था। कुछ ईंटें एल टाइप आकार की भी होती थी, इन्हें मकान के कोनों पर लगाया जाता था। दो घरों की दीवारों के बीच एक या दो फीट का गैप होता था। इनके सिरों को बंद कर दिया जाता था। विद्वानों ने इन गलियों को अंधेरी गलियां कहा है। छतों का पटाव लकड़ी की घास फूस बिछाकर किया जाता था। मोहनजोदड़ो में जो स्नानागार मिला है उसके पास ही एक स्नानागार और मिला है, जहां पर पानी गर्म करने की सुविधा थी, जिसको गर्म स्नानागार के नाम से भी जानते हैं। सिंधु सभ्यता से आज तक कहीं भी खपरेल का कोई अवशेष नहीं मिला है। मार्शल महोदय ने इस स्थान को हमाम कहा है, गर्म स्नानागार को हमाम कहा है, ऐसी बात हो रही है। चाहुंदड़ों से अनाज रखने के लिए अन्नागार व अनाज पीसने की चक्की प्राप्त हुई है। लोथल से इस सभ्यता के व्यापारिक स्थल के अवशेष प्राप्त होते हैं, जिससे कि ये पता चलता है कि यह रास्ता जलमार्ग के लिए, जल मार्ग के लिए प्रयोग होता था, जिससे कि वस्तुओं का आदान प्रदान या फिर व्यापार किया जाता था। और एक बड़ा बंदरगाह भी इस जगह से प्राप्त हुआ है।
पूरी सैंधव सभ्यता की अगर बात करें तो कहीं पर भी मंदिर का कोई अवशेष नहीं मिला है, भित्ति चित्रण का कोई अवशेष नहीं मिला है। और वास्तुकला की जननी अगर इंडिया में कहा जाता है तो हड़प्पा सभ्यता को कहा जाता है। चहुंदड़ों से एक श्रमिकों की बस्ती भी प्राप्त हुई है और शिल्पियों की बस्ती भी प्राप्त हुई है। पीतल की बत्तख भी चहुंदड़ों से ही मिली है। हड़प्पा सभ्यता के प्रमुख जो केंद्र हैं उनके बारे में बात कर लेते हैं तो लोथल, लोथल गुजरात के अहमदाबाद के साबरमती के तट पर है। इसकी खुदाई का कार्य उन्नीस सौ तिरपन में रंगनाथ राव ने किया था। यहाँ से प्राप्त बेलारी, पत्थर की छुरी, गेहूं, मक्का, बाजरे की बाली व अन्य ज्यामिति अलंकरण प्राप्त हुए हैं। शतरंज बोर्ड के नमूने, मृतभांड पर अंकित धूर्त लोमड़ी का चित्र, हाथी दांत का पैमाना, तांबे का हंस और बसंत पर चिड़िया या गोरैया, ये जो चित्र हैं ये सभी लोथल से प्राप्त हुए हैं। राखीगढ़ी भी गुजरात में स्थित है और यहाँ से भी सैंधव सभ्यता के बहुत से अवशेष प्राप्त हुए हैं। धोलावीरा जो नगर है यह भी गुजरात में ही है और यह सबसे बड़ी हड़प्पाकालीन बस्ती का श्रेय धोलावीरा को जाता है। यहाँ से एक बहुत बड़ा स्टेडियम भी मिला है। कालीबंगन यह राजस्थान में है और इसकी खोज उन्नीस सौ तिरपन में अमलानंद घोष ने की थी। यह गंगानगर जिले से घग्गर नदी के तट पर स्थित है। कालीबंगन से कोई मोहर नहीं मिली है। कालीबंगन की एक विशेषता ये है कि यहाँ पर मातृदेवी की एक भी मूर्ति प्राप्त नहीं हुई है, जबकि हर जगह मतलब सैंधव सभ्यता के हर केंद्र पर मातृदेवी की मूर्तियाँ बनी हैं। कालीबंगन का अर्थ होता है काली चूड़ियाँ। यहाँ से काले रंग की चूड़ियाँ मिली हैं जो मिट्टी के पाइप को काटकर बनाई गई हैं। यहाँ से हाथी दांत की चूड़ियाँ भी मिली हैं। हल से जुते खेत के साक्ष्य भी हमें कालीबंगन से ही मिले हैं। पीलीबंगन राजस्थान में है और यहाँ से भी सैंधव सभ्यता के क्षेत्र अवशेष मिले हैं। बनावली हरियाणा के हिसार जिले में है। यहाँ पर आर एस बिष्ट द्वारा उत्खनन कार्य हुआ था। पक्की मिट्टी से बना हुआ हल बनावली से ही प्राप्त हुआ है। मीटा यह हरियाणा के भिवानी जिले में है और यहाँ पर भी हमें हड़प्पाकालीन अवशेष प्राप्त होते हैं।
रोपड़ पंजाब में है, जिसकी खुदाई का कार्य उन्नीस सौ तिरपन में डॉक्टर यज्ञदत्त शर्मा के निर्देशन में हुआ। यहाँ से एक कब्रिस्तान, तांबे की कुल्हाड़ी और चित्रित धूसर भान प्राप्त हुआ है। आलमगीर उत्तर प्रदेश के मेरठ जिले के हिंडन तट पर स्थित है। मांडी उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरनगर जिले में झिंझाना व मांडी से भी हड़प्पाकालीन सोने चांदी के आभूषण प्राप्त हुए हैं। सैंधव सभ्यता का अगर पूरा आकार हम देखें तो वो त्रिभुजाकार है और इसकी सड़कें एक दूसरे को समकोण पर काटती हैं। प्रोफेसर गार्डन चाइल्ड के अनुसार सिंधु घाटी के नगरों की विनिमय वस्तुएं दजला प्रांत यानी कि मेसोपोटामिया या ईरान के नगरों में बिकती थीं। मतलब कि इनका जो व्यापार था वो मेसोपोटामिया की सभ्यता से होता था, जिसके अवशेष या जिस बंदरगाह के अवशेष हमें लोथल से प्राप्त होते हैं। सिंधु सभ्यता को धान की खेती का ज्ञान था और वो धान की खेती करते थे, कपास की खेती भी करते थे। और सैंधव सभ्यता से प्राप्त सामग्री अधिकतर नई दिल्ली के संग्रहालय में रखी गई है। हड़प्पा पाकिस्तान के पंजाब प्रांत के मांटगोमरी नामक स्थान पर है, जिसके बारे में हम पहले भी बता चुके हैं। और मांटगोमरी को आज की डेट में साहिवाल नाम से जाना जाता है। हड़प्पाकालीन सभ्यता की लेखन कला का पता मोहरों से चलता है, क्योंकि उस पर हड़प्पाकालीन लिपि लिखी गई है। सिंधुवासी दो तरह के वस्त्र पहनते थे, एक शरीर के ऊपरी भाग पर और एक शरीर के निचले भाग पर। यहाँ पर गेहूं की खेती होती थी और अगर बात करें गेहूं की खेती सर्वप्रथम कौन सी सभ्यता में हुई तो वो मेसोपोटामिया की सभ्यता में हुई। सिंधु घाटी की सभ्यता को अर्ध ऐतिहासिक काल कहते हैं। अर्ध ऐतिहासिक को मैं समझाने की कोशिश करूंगी। ऐतिहासिक होता है वो वाला टाइम पीरियड जिसके कुछ लिखित साक्ष्य प्राप्त होते हैं, और प्रागैतिहासिक वो टाइम पीरियड होता है जिसके बारे में हमें कोई भी जानकारी प्राप्त नहीं होती, लिखित जानकारी प्राप्त नहीं होती, सिर्फ अनुमानों के आधारों पर ही आ, हम अनुमान लगाते हैं। और अर्ध ऐतिहासिक वो वाला पीरियड होता है जिसके अंदर हमें कुछ जानकारी लिखित अवशेषों से प्राप्त होती है अथवा कुछ का अनुमान लगाया जाता है। सन 1924 में सर जॉन मार्शल व अर्नेस्ट मैक ने इस सभ्यता की जानकारी पूरे संसार को दी थी और इसकी खोज का श्रेय भी इन्हीं दो विद्वानों को जाता है।
सिंधु सभ्यता के पतन के बारे में हम हम बात कर लेते हैं। इसका अंत कैसे हुआ, इसका कोई भी सटीक जानकारी हमको नहीं प्राप्त होती है। सर जॉन मार्शल एवं मैक का मानना है कि इस सभ्यता का विनाश नदी की बाढ़ से हुआ था। पुरातत्व विद्वान बीबी लाल के अनुसार इस सभ्यता का विनाश आर्यों के आक्रमण से हुआ था, क्योंकि मोहनजोदड़ो से उत्खनन में बहुत सारे स्त्री पुरुष व वृद्ध बच्चों के कंकाल मिले हैं, जिससे कि लगता है युद्ध के द्वारा विनाश हुआ था। कुछ का मानना है कि अकाल से इस सभ्यता का विनाश हुआ था, लेकिन यह जानकारी प्राप्त नहीं होती कि किस आधार पर हम ये कहें कि बाढ़ से इस सभ्यता का अंत हुआ या फिर युद्ध के जरिए। स्वतः हम ये मान लेते हैं कि जिस तरह से ये सभ्यता अस्तित्व में आई, उसी तरह से ये सभ्यता अस्तित्व से चली भी गई। दोस्तों, सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में हमारी सीरीज़ टू आज ख़त्म होती है। मैं जल्दी ही सीरीज़ थ्री एक सिस्टमेटिक नोट्स के साथ लेकर आऊँगी सिंधु घाटी सभ्यता पे। दोस्तों, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे कि मेरी आगे आने वाली वीडियो भी आपको प्राप्त हो जाए। मेरी वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।